एक बहुत ही मजेदार फैक्ट बताऊं आपको, दुनिया में चाय और पानी के बाद अगर सबसे ज्यादा कोई चीज पी जाती है ना, तो वो है बियर। बियर जो कि एक ऐसी ड्रिंक है जिसके अंदर विस्की और रम के कंपैरिजन में अल्कोहल की मात्रा काफी कम होती है और इसीलिए शादी हो या फिर पार्टी हो या फिर ब्रेकअप के दुख को भुलाना हो, हर किसी की नजर सीधा बियर पर ही पड़ती है। अब वैसे तो बियर हो या फिर कोई भी अल्कोहल ड्रिंक हो, किसी भी नशीली चीज का सेवन नहीं करना चाहिए, पर फिर भी लोग कभी ना कभी इसका सेवन तो कर ही लेते हैं। अगर आपने कभी बियर पी है और आपके दिमाग में ये सवाल आया है कि बियर को कैसे बनाया जाता होगा, तो ये वीडियो आपके लिए ही आई है। अब चलिए जानते हैं कि मार्केट में आने वाले Kingfisher बियर को कैसे बनाया जाता है। बियर बनाने के लिए दोस्तों बार्ले या फिर गेहूं का इस्तेमाल होता है, जिन्हें सबसे पहले पानी में डुबो कर रखा जाता है। यहाँ पर इन्हें फूलने के लिए रख दिया जाता है ताकि उनके अंदर एंजाइम्स बन सके। अब आगे की प्रक्रिया में इन्हें अच्छे से ग्राइंड करने की बारी आती है और फिर एक बड़े से कंटेनर में इन्हें पानी के साथ गर्म किया जाता है। पानी और इस अनाज को जब एक साथ मिक्स किया जा रहा होता है ना, तब तापमान भी 45 से 48 डिग्री सेल्सियस तक रखा जाता है। यहाँ पर टेम्परेचर को धीरे धीरे बढ़ाया जाता है ताकि मॉल्ट के अंदर से नेचुरल एंजाइम्स रिलीज होने लगे, जो कि आगे जाकर स्टार्च बनाने में मदद करते हैं। स्टार्च को बनाने की इस प्रक्रिया में कभी कभार बियर के अंदर तो अलग किस्म के अनाज भी ऐड किए जाते हैं। अब आगे की प्रोसेस में हम इस मिक्सचर को फिल्टर करते हैं, जहां पर लिक्विड को सॉलिड से अलग किया जाता है। फिल्टर होकर ये जो लिक्विड निकलता है ना, इसके अंदर गर्म पानी को डालकर इसे एक बार फिर से फिल्टर किया जाता है। अब इस लिक्विड के अंदर मिलाया जाएगा हॉप्स। दरअसल ये एक तरह का सूखा फूल होता है जिन्हें बियर के अंदर मसाले के रूप में डाला जाता है। बियर के अंदर जो कड़वा स्वाद आता है ना, वो इसकी ही वजह से आता है। बियर के स्वाद के हिसाब से इसके अंदर 50 ग्राम से लेकर आधा किलो हॉप्स तक डाला जाता है। अब इन दोनों मिक्सचर्स को लगभग 2 घंटों तक आपस में अच्छे से मिलाया जाता है और इस दौरान इसका तापमान लगभग 80 डिग्री सेल्सियस तक रहता है ताकि सब कुछ आपस में अच्छे से घुल मिल सके। अब इस लिक्विड को जल्दी से एक वर्लपूल में पंप किया जाएगा ताकि हॉप्स के जितने भी सॉलिड पार्टिकल्स होते हैं ना, और साथ में जितना भी प्रोटीन होता है वो कैटल के बिल्कुल बॉटम पर चला जाए। ऐसा करने पर एक कोन शेप बन जाता है, जिसके बाद बड़ी ही आसानी से इसमें से लिक्विड को अलग किया जा सकता है। अब आगे इस पूरे लिक्विड को ठंडा किया जाता है। इसे इतना ठंडा किया जाता है ताकि इसके अंदर यीस्ट को मिलाया जा सके। फिर इसे फर्मेंटेशन टैंक में डालकर इसके अंदर यीस्ट को मिला दिया जाता है। अभी तक जो लिक्विड बना था ना, इसके अंदर स्टार्च की वजह से मीठापन काफी था, लेकिन अब यीस्ट की वजह से ये मीठापन गायब हो जाएगा और फिर धीरे धीरे ये यीस्ट पूरे लिक्विड को अल्कोहल में बदल देगा। ये जो फर्मेंटेशन टैंक होता है ना, इन्हें 5 से लेकर 20 डिग्री सेल्सियस के तापमान पर ही रखा जाता है।
और ये पूरा फर्मेंटेशन का प्रोसेस लगभग 5 हफ्तों तक चलता है। इन टैंक्स को 5 हफ्तों के लिए बिल्कुल भी हाथ नहीं लगाया जाता है। अब यहाँ पर धीरे धीरे यीस्ट शुगर को अल्कोहल में बदलने का काम कर रही है। अब 5 हफ्तों के बाद जब इस टैंक को खोला जाएगा तब इसके अंदर यंग बियर तैयार हो चुकी होगी। इसे यंग बियर इसलिए कहा जाता है क्योंकि अभी भी थोड़ा बहुत काम बाकी है, क्योंकि अभी इसे सेकेंडरी फर्मेंटेशन प्रोसेस से गुजार कर बची हुई शुगर को भी अल्कोहल में कन्वर्ट किया जाता है और फिर बाद में लगभग 3 महीनों के लिए इस यंग बियर को टैंक में भरकर ऐसे ही रख दिया जाता है। 3 महीनों के लंबे समय के बाद अब इस बियर को एक बार फिल्टर किया जाएगा, जिसके बाद बारी आती है कि इस बियर को अब टेस्ट किया जाए। यहाँ पर टेस्ट से लेकर हर एक चीज को चेक करके जब ये सुनिश्चित कर लिया जाता है कि हाँ अब यह बियर बन चुकी है, तब इसे पैकेजिंग यूनिट में भेज दिया जाता है, जहां पर किंगफिशर की बोतलें मौजूद होती हैं और फिर एक एक बोतल के अंदर इस बियर को भरकर अच्छे से इसे मार्केट की तरफ भेज दिया जाता है, जहां से आप लोग किंगफिशर के इस बियर को खरीदते हैं और इसके टेस्ट का आनंद उठाते हैं। तो देखा ना आपने कैसे बनाई जाती है किंगफिशर की बियर। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो ना तो प्लीज इसे लाइक और शेयर करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अंत में बेल आइकन के बटन को भी दबा दीजिए ताकि ऐसी ही वीडियोस के अपडेट आपको फ्यूचर में भी मिलती रहे।